चलिए दोस्तों, बात करते हैं एक और नई क्वेश्चन के बारे में। इस क्वेश्चन में एग्जामिनर ने कहा, एक दुकानदार एक रेडियो के अंकित मूल्य पर 20 प्रतिशत की छूट के साथ 12 परसेंट की अतिरिक्त छूट देता है। यदि रेडियो का विक्रय मूल्य 704 है तो अंकित मूल्य क्या होगा, ये एग्जामिनर ने मुझसे पूछा। तो मुझे पता है कि विक्रय मूल्य जो आता है वो छूट देने के बाद जो वैल्यू आती है वो मेरे पास क्या होता है, विक्रय मूल्य होता है। इसका मतलब है सेवन ज़ीरो फोर इंटू में अगर हंड्रेड बाय में मैं क्या करूँ आपका बारह, यानी कि एटी एट इंटू में हंड्रेड बाय में आपका ट्वेंटी यानी एटी करूँ तो मुझे क्या मिल जाएगा, ये मेरे पास में आ जाएगा आपका मार्क प्राइस। तो काट लेते हैं जरा, इसको काटते, इससे काटेंगे तो ये कितना हो जाएगा आपका, आपका ये जीरो जीरो चल जाएगा। ये आठ से काटेंगे तो अट्ठू अट्ठू अट्ठे अट्ठू अट्ठे चौंसठ और ये अट्ठू अट्ठे चौंसठ, इससे ही चल जाएगा आपका। तो कितना बचेगा आपका, हज़ार रुपये। यानी कि उसका जो मार्क प्राइस होगा वो कितना होगा आपका, हज़ार रुपये होगा। यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास में आपका डी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। एक बार देख लेते हैं फिर भी, अगर मानो कि मेरे पास में एमपी मेरे पास में ये है मार्क प्राइस, इस पर मैं छूट दूंगा, कितने परसेंट छूट दूंगा आपका बीस परसेंट की, तो बीस परसेंट निकाल के इसमें से माइनस करूंगा तो ये कितना बचेगा, एटी बाई में हंड्रेड बचेगा इंटू में। फिर जो बचा उसका कितना बारह परसेंट की छूट दे रहा है, तो बारह परसेंट सौ में से दस माइनस करूँगा तो नब्बे, नब्बे में से दो करूँगा तो एटी एट, यानी कि अट्ठासी बटे में सौ। ये जो वैल्यू होगी वो किसके बराबर होगी आपकी, सेवन जीरो फोर के बराबर होगी। तो एमपी की जो वैल्यू होगी मेरे पास में वो कितनी होगी आपकी, सेवन जीरो फोर इंटू में कितना हो जाएगा हंड्रेड इंटू में हंड्रेड और बाय में अस्सी इंटू में अट्ठासी हो जाएगा आपका। सो काटेंगे तो वैल्यू आंसर जो आएगा मेरे पास में थाउजेंड रुपीज़ आएगा। यानी कि ऑप्शन जो मेरे पास में आपका डी होगा वो इस क्वेश्चन के लिए करेक्ट होगा। आई होप आप सभी क्वेश्चन समझ में आया होगा।